Hello friends, welcome to E education channel. Friends, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे मल्टी प्रोफाइल वैकेंसी है टेक्निकल ऑफिसर्स के रूप में, IT infrastructure, cyber security and software developer, ये तीन डिफरेंट प्रोफाइल है। आ, कहा जाए तो सब प्रोफाइल है, जिसका मेन प्रोफाइल है टेक्निकल ऑफिसर्स के रूप में ये तीनों पोस्ट पे काम आ, यहाँ पे आपको मिल रहा है। Nuclear fuel complex, right, atomic research centre, atomic जो है डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी में जो है ये Recruitment रिलीज किया गया है और उसका एक जो है सब लाइक डिपार्टमेंट कहा जाए न्यूक्लियर फ्यूल कॉम्प्लेक्स में ये वैकेंसी रिलीज किया गया है टेक्निकल ऑफिसर्स की, राइट। सैलरी जो है ninety four thousand rupees per month है, राइट। तीन जो है कैटेगरी है, IT infrastructure, cyber security and software development. Recruitment process जानेंगे, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जानेंगे और इसमें फ्रेंड्स आपको कुरियर करना है, फॉर्म फिल करने के बाद एक्नॉलेजमेंट जो भी निकलेगा along with all related document, तो वो मैं आपको बताऊंगा कहाँ कुरियर करना है and all these things. So let's start the notification friends. उससे पहले मैं रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आप E education चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन बटन को जरूर प्रेस कर लें ताकि गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड अपडेट आपको मिलता रहे। So start the notification friends. So friends देख सकते हैं यहाँ पे government of India department of atomic energy nuclear fuel complex में ये वैकेंसी रिलीज किया गया है, राइट। और इसमें देखिए नंबर ऑफ वैकेंसी की अगर बात करें तो यहाँ पे देखिए टेक्निकल ऑफिसर सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट के लिए है, ग्रुप ए का गजेटेड ऑफिसर के रूप में आपकी जो है पोस्टिंग होगी, साइंटिफिक का रोल होगा और दो नंबर ऑफ वैकेंसी है इसमें जनरल के लिए, राइट। अगर ओबीसी या अदर कैटेगरीज के कैंडिडेट भी इसमें अप्लाई करेंगे तो एज ए जनरल ही अप्लाई करेंगे। सड़सठ हज़ार सात सौ रुपये ये इनका बेसिक सैलरी है, प्लस अदर अलाउंसेस आपको मिलेंगे, राइट। उसके बाद यहाँ पे देखिए कोई भी इंडियन अप्लाई कर सकता है और 40 मैक्सिमम एज दिया गया है। एज कैसे कैलकुलेट होगा, किस डेट से, वो मैं आपको बताऊंगा। चार साल का एक्सपीरियंस मांगा है, जिसमें कि वन ईयर का कम से कम एक्सपीरियंस इन एंगुलर जेएस और रिएक्ट जेएस में होना चाहिए। और दूसरा इसमें दिया है वन ईयर का experience in Node JS, JS, knowledge of Java, PHP, HTML, GSSS और पाइथन इज प्रेफर। तो ये है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। बीटेक चाहिए, सिक्सटी परसेंट मार्क्स, राइट, ये चीज़ें हैं। और दूसरा यहाँ पे देखिए C S C E C I T triple E E I E candidate can apply for this profile. उसके बाद IT infrastructure and cyber security के लिए दो वैकेंसी है। एज सेम रहेगा, सैलरी सेम रहेगा, नंबर ऑफ वैकेंसी इसमें दो ही है, बट इसमें जो है आपका आ, जो है चार साल का एक्सपीरियंस मांगा in the terms of T C P I P computer networking और cyber security, right. Valid certificate ethical hacker में होना चाहिए। सिक्सटी परसेंट मार्क्स बीटेक में मांगा है। थर्ड जो है technical officer IT infrastructure one vacancy है और इसमें देखिए सेम सैलरी स्ट्रक्चर है, चार साल का इसमें भी एक्सपीरियंस मांगा है in the field of system administration of Windows and Linux servers.
Network administration and IT management, knowledge of scripting and programming is preferred, 60% marks चाहिए बी बी टेक में, राइट। तो ये चीज़ें हैं। उसके बाद यहाँ पे देखिए selection procedure for the post code, तो इसमें देखिए मोस्ट प्रोबेबली क्या होगा, आपका स्क्रीनिंग होगा एंड Interview होगा। Interview के बेसिस पे आपका सिलेक्शन होगा। 500 रुपीज़ आपको एप्लीकेशन फ़ी पे करना पड़ेगा। ये डिमांड ड्राफ्ट आप एप्लीकेशन फ़ी पे कर पाएंगे। डिमांड ड्राफ्ट आपको बनाना है in the favour of pay and account officer NFC, right, payable at Hyderabad, ठीक है। S C S T candidate, women candidate, ex serviceman को कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं लगेगा, राइट। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, इसमें जो आपको कुरियर कहाँ करना है, जो एक्नॉलेजमेंट आएगा, और एज कैलकुलेट जो है 2 अप्रैल 2022 तक जो है आप एज कैलकुलेट कीजिएगा, राइट। तो इसमें देखिए आपका एक्सपीरियंस भी 2 अप्रैल 2022 तक कीजिएगा। आपको जो एड्रेस पोस्ट करना है जहाँ पे, वो है न्यूक्लियर फ्यूल कॉम्प्लेक्स हैदराबाद, यहाँ पे है, राइट। और इसमें प्रॉपर एड्रेस मैं आपको बता दे रहा हूँ, राइट, ये चीज़ें हैं। उसके बाद इसमें आ, ये देखिए, ये है N F C dot gov dot in पे जाके आप अप्लाई कर सकते हैं। वहाँ अप्लाई करने के बाद जो एक्नॉलेजमेंट आएगा वो टॉप ऑफ द इन्वेलप आपको लिखना है application for the post of technical officer D, और यहाँ पे आपको जो है ये ब्रैकेट में आपको जिस प्रोफाइल के लिए अप्लाई करना है एंड कोड भी यहाँ पे मेंशन करना है, एंड ये यहाँ पास रिसेंट पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ्स आपको लगाने हैं एंड देन आपको कुरियर कर देना है, राइट फ्रेंड्स। तो कुरियर का यहाँ पे एड्रेस दिया गया है, the assistant personnel officer recruitment 1 nuclear fuel complex E E C I L post Hyderabad five double triple zero six two. तो ये 2 अप्रैल से पहले तक पहुँच जाना चाहिए। तो आप अप्लाई कीजिए। अगर कोई भी डाउट आता है तो आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं आपको रिस्पॉन्स करूंगा, राइट। इन टर्म्स ऑफ आप कहीं भी आप मुझे ज्वाइन कर सकते हैं, Facebook, Telegram, Instagram, right, Twitter, LinkedIn, कहीं भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। So good luck for your recruitment process. अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video friends, good luck for your recruitment process. Thank you.